तीम 22 पर धंपद आरम हो चुका है धंपद की पहली गाथा जा चुकी है धंपद के वारे में हम बताएंगे इससे पहले एक जानकारी तीम 22 की सभी वीडियोज कॉपी राइट फिरी हैं आप कोई भी वीडियो उठा सकते हैं अपने चैनल पर लगा सकते हैं अपने फेस्बुक पर लगा सकते हैं अपने नाम से लगा सकते हैं आप किसी भी तरह तरह से उसका इस्तमाल कर सकते हैं धंपद को बढ़ाने में आप जो बुक है, यह बहुत नैसरगिक यानि प्राकर्तिक, नैचुरल और कुदरती जितने भी आचार सहिता या हुमन के कोड होते हैं जीने के लिए, यानि सुख के लिए जितनी भी बाते होती हैं, अच्छे अच्छी बातों का संग रहे हैं। कल्मा जो भी आपका हैं, यह सारे के सारे बिल्कुल औरिजिनल वो गाथाओं के नाम से जाने जाते हैं, जो गाथा उस समय तथागत के मूँ से या तथागत ने इनको समय समय पर बताया, भगवान बुद्ध ने इनको बताया। इसकी जो इस्तिती है, पाली साहित्ते तीन हिस्सों में तूटा हुआ है पुरा, इसको तिरी पीटक बोलते हैं, तिरी पीटक के तीन हिस्से हैं, सुत्त पीटक, विने पीटक और अभी धम पीटक। सुत्त पीटक में जो खुद्दक निकाय होता है, इनको जो भाग होता है, उस खुद्दक निकाय में जो दूसरा हिस्सा है, किताब है, उसको धंपद बोलते हैं, इस धंपद में 26 वर्ग हैं, 26 section है 26 section में लगबग 423 इसमें गाथाएं है और गाथाओं की कथा भी है यानि बताया गया है कि ये बात कब कही और किस अंदर में कही वो कथाएं भी है और ये word famous है इसका जो पहला वग है यानि पहला जो वर्ग है section है वो यमक है यमक अभी चल रहा है चित वग है चित वग का मतलब है जो चित है जो माइंड है उसका वर्ग है माइंड और मन उसका पुफ वग है पुफ का फूल बोलते हैं पुफ का मतलब फूल है पुफ वग फिर बाल वग है बाल वग का मतलब है मूर्ख वाली बातें या ऐसी बाते हैं जो immature हैं उनको बाल वगे में यानि बाल सेक्षन में आती है फिर पंडित वग है पंडित का मतलब यहां ग्यानी है जो जानकार है उसका एक वर्ग है अरहंत वग वो है अरहंत का मतलब जो सेंट है निर्मान प्राप्र लोग है बिक्कु हैं बंते हैं जो जीवन को पार कर चुके हैं जीते जी जिरों ने दुखों को हटा दिया है अरहंत वग है उसके बाद में सहस वग है सहस वग में हजार सहस माने हजार होता है यानि हजार का सेक्षन है हजार गाता है नहीं है हजार शब्द बीच में वहाँ आता है फिर पाप वग्ग है यानि के जो एविल है बुरे काम है उनका एक वर्ग है दंड वग्ग है यानि पनिस्मेंट का एक वर्ग है एक इसमें जरा वग्ग है जो बूडों से सम्दित है बुड़े कैसे करते है, क्या-क्या बुड़ापे में होता है और किस तरह से मन विचलित होता है जरा अत्वग है अत्वग का मतलब होता है यहाँ पे खुद अत्माने, खुद होता है सेल्फ, यानि खुद के वारे में उसमें बाते हैं लोक वग है, लोक का मतलब है word, लोक दो तरह से आता है, एक सरीर के अंदर को भी लोक बोलते हैं, और सरीर के बहार जो होता है, उसको भी लोक बोलते हैं, बुद्ध वग है, यानि जो allated लोग है, जो बुद्ध है, जिनोंने allatement प्राप्त कर लिया है, जिनको बुद्ध तो मिल गया है, ग्यान प्राप्त हो चुका है, highest knowledge हो चुकी है, उसका एक वर्ग है, एक इसमें सुख वग है, यानि happiness वाला वर्ग है, एक इसमें पिय वग है, पिय वग का मतब है, प्रिय, प्रिय माने जो प्रिया वग है, जिसमें प्रिया के वारें बताय गया है, एक इसमें कोद वग है, कोद माने क्रोध एंगर, एक मल वग है, मल वग जो मल के अंदर होता है, impurities होती है, मल वग है, इसमें एक है धमत वग, यानि जो धर्म में इस्तित लोग रहते हैं, उसको धमत वग बोलत एक है निरे वगगो, निरे का जो मतलब होता है यहां, इसको हम नरक से समझ सकते हैं, कि नरक का एक सेक्षन है, यानि कि वोफुल इस्टेट, ऐसी अवस्ता जो बहुत दुगदाई होती है, एक है यहां पर नाग वगगो, नाग हाती को बोलते हैं, और नाग वंस के जो इसको तशना, एक है भिक्कू वगगो, यानि जिसमें भिक्कू हैं, और जो मेडिसेंट लोग है, जिन्रोंने मेडिसेंट किया, किया हुआ है, जो विपस्ना साधना करते हैं, ऐसे भिक्कू लोग जो लगाता सीख रहे हैं, और लास्ट इसमें 26 मा वग है, ब्रहमल परफेक्ट वन, यानि कि जो पूनत है, उसको यहां ब्रहमल करके दिया गया है, ये धमपद का एक छोटा सा प्रिचे है, जिसमें 26 सेक्षन हैं, और 423 टोटल गाता हैं, और धमपद का जो आरंब है, वो आरंब हुआ है लगबग जब पहली संगती हमारी हुई थी, जिसमें डाले गए थे, और वो इतने बढ़िया बना कि उसको धमपद बोला गया, धमपद का मतलब है, धम के पत तो सारे ही होते हैं, मगर धमपद खास तोर से इसके अंदर भी शब्दा आता है, जिसको धमपद बोलते हैं, 2233 में, पहला संस्क्रण जो चीन में बना, ची चीन की जो धमपद है, उसमें पालिस अधिक गाता है, यानि भारत के जो धमपद है, उससे ज्यादा गाता है, और 265 से लगबग 313 ASP में, इसका दूसरा संस्क्रण आया चीनी भासा में, जो फा, क्यू, पी, यू करके बोला जाता है, और इसका तीसरा संस्क्रण चू, य वो थी धमपद जो 823 ASP में आई, और फागनी पूर्ण मा को ये बनाई गई, और फागनी पूर्ण मा को ही इसका फेस्टिवल बनाया जाता है, बहुत सारी जगे, जहां इसकी जानकारी है, 817 और 842 की बीच में, तिबबती भासा, यानि भोट भासा में ये बन के तियार ह चपना शुरू हुआ, और 845 में रोम में, रोमन में और दूसरा बना 1900 में, उसके बाद में पालिटेक्स सोसाइटी में, स्री लंका में, 1860 में, 1878 में, फ्रेंच में, 1912 में, रूस में, 1950 में, अंग्री भासा में, भारत में, और इसके लावाद जापान, कोरिया, वर्मा, लावस, कमबोडिया, ताइवान, इन सब कंटियों में, जगे-जगे, जिसका हमें जानकारी अभी प्रात्म नहीं है, और हिंदी भासा में, जो पहला छपाई जिसका मिलता है, वो 1908 में है, भदंत उच अंदरमणी महास्तिविर, जिन्होंने बावा साब को दिख्षा दी यह जो चीनी भासा का जो धंपद है, उसमें लगबग 752 के करीब गाथाएं हैं, जहां इसमें 400 तेजस हैं, उसमें 700 बावन हैं, तो यह काफी बड़ा है, क्योंकि जितनी भी गाथाएं हैं, वो त्री पिटेक्स ली जाती हैं, धंपद में गाथाएं बढ़ाई भी जा सक करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, तो चीन वाले लोगों ने जो धंपद बनाया, उसमें 752 गाथाएं हैं, धंपद की जो सबसे खास बात है, कि धंपद साधान मनुस्य को खास मनुस्य बनाने के लिए, पूरा का पूरा संपूर रूप से कामियाब है, और ये एक साधान म का ध्यन जो है, वो होना बाकी है, तुल्ला अत्म का ध्यन क्या होता है, तुल्ला अत्म का ध्यन होता है, कि धंपद मनुस्य के लिए बनी है, उसकी आचार सहीता है, सिविल कोड है, उसका जीने के लिए है, जो उसमें होना चाहिए, वो है, जिससे वो अच्छा आदमी बन उनमें ये पाया गया कि धंपद की जितनी गाता हैं, वो किश्यरा किशी रूप में सब जिगे मिलती हैं. क्योंकि धंपद की जो गाता हैं, वो लगबग 30,25 साल पुरानी है. इसने उसकी मानलता उसी हिसाप से है. धंपत में कल्यान करने की मनुस्य का एक ऐसा गरंथ है जिसमें उसके कल्यान करने की कूबत है और ये उसके अंदर एक अच्छी बात है क्योंकि धंपत बहुत प्राचीन है और मनुस्य की आचार सहिता है यानि हैपी लॉंग लाइफ का कोड है इसके अंदर वक्ति बात से मुक्त है इसमें किसी वक्ति के वारे में कोई जानकरी नहीं है इसके जो लेखक हैं इसके लेखक भिक्कु संग है सारा सारा जो जिन्नोंने इसको संपादित किया और ये जो वाणी है सारी सारी ये बुद्ध ने जगे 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 कहिए 45 साल में ये जो बात कहिया उन्होंने वही बात उसके अंदर है तो आप ये कह सकते हैं कि एक तरह से ये भगवान बुद्ध के मुझे से निकले हुए शब्द हैं जो भिक्कु संग ने इनको एकटा किया और अपनी भासा में इनको याद किया पर बात में ये सिलंका में जाके छपना सुरू हुआ यानि कि इसको सुलच्चित रख करके रखा हुआ है जब तक मनुस्य रहेगा तब तक धंपद रहेगा क्योंकि ये मनुस्य के लिए बना है इसलिए मनुस्य जब तक रहेगा मनुस्य का मन जैसे काम करेगा सारी बातें उसमें मन के उपर है वैसा ही ये उसके हिसाब से काम करता है ये उसका एक तरह से आप ये समझेए कि ये उसका software है human का code इसमें लिखा हुआ है आसान है और सल भासा में है बहुत सिंपल है और बहुत आसानी से समझा जा सकता है और इसमें इत्यास से या माजी से या जो पास्ट है उससे बिलकुल फिरी है इसमें कहीं कोई इत्यास का या माजी का कोई जिक्र नहीं है इसमें present मनुस्य के लिए कि सारी बातें है जैसा मनुस्फ होता है उसके हسाब से सार्व जनीन है यानि सब के लिए है दुनिया में और सर्व कालिक है जब तक मनुस्झ रहेगा हर काल में ये काम आता है संपदाय से मुक्ध है इसमें कोई संपदाय नहीं है कोई ये कहें कि ये बहुत लोग का है कि बुद्ध ने ऐसा कहा या ये बुद्ध का इसमें नाम लिखा हुआ, ये बिल्कुल natural rules है और ये व्यक्ति बात से बिल्कुल और संपरदाय से free हैं, इसमें कोई भी community या संपरदाय की बात नहीं है, ये मनुस्य दोरा बनाया हुआ है, ये कहीं अबतार्यत नहीं हुआ है, ना ही कहीं ऐसा है कि इसका कोई राइटर ना ना हो ये सीधा सीधा बुद्ध के वचन है और ये मनुस्य के द्वारा ही बनाया गया है और ये छपता भी मनुस्य के द्वारा ही है इसके इसमें एक तरफ सिधान्त है अगर आप इसे रोज गोट-गोट के पढ़ेंगे, इसको खूब याद करेंगे, 400 तेज गाथाओं के आप माश्टर हो जाएंगे, सबसे सबस डटेंगे, तो अब इसमें से कुछ नहीं मिलने वाला, यह प्रचारित है, इसका मतलब यह हुआ है कि इसका प्रचार नहीं किया अहम और खास और लाश्ट बात जो मुख्य है, वो यह है, कि आदी में, मद्धे में और अंत में, यानि कि इनिशल स्टेज में, सुरुआत में, मिड में, बीच में और लाश्ट में, यानि कि अंत में, आप कोई सी भी 430 में से गाथा उठा लीजिए, इसका कोई नियम नह करेंगे, तो उसी का लाव आपको मिलेगा, इसलिए ये इसका हर शब्द लावकारी होता है, अगर आप इसकी प्रेक्टिस करें, ये पाली का धंपद है, जो 3P टक में दिया हुआ है, ये उसका छोटा सा प्रिचा है, समय समय पे हम आपको लगवग पूरा का पूरा 3P टक सिंपल भासा में बताने कुछ करेंगे, धन्यवाद